Hi everyone, welcome to this video. और इस वीडियो में हम देखेंगे एक्सरसाइज 11 और इसमें हम जानेंगे समुदाय एक सक्रिय एवं अनौपचारिक अभिकरण के रूप में। fundamental of education का बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है। आइए एक नज़र डालते हैं कि इसमें आपको पढ़ना क्या है। तो दोस्तों, आपको कंप्लीट इसमें समुदाय यानी कि कम्युनिटी के बारे में पढ़ना है और देखें कि आपसे b.Ed में प्रश्न कैसे पूछा जाता है कि समुदाय क्या है, what do you mean by community, और इसकी characteristics यानी कि विशेषताएं क्या होती है। समुदाय शिक्षा के अनौपचारिक अभिकरण के रूप में कैसे है वर्णन करिए। और कुछ और प्रश्न देख लेते हैं, जैसे समुदाय की परिभाषा बताइए, समुदाय के शैक्षिक कार्य बताइए और बालक पर समुदाय के शैक्षिक कार्यों का क्या प्रभाव पड़ता है इसको बारे में स्पष्ट करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं कि समुदाय का अर्थ क्या होता है, what do you mean by a community. दोस्तों, इससे पहले कि हम यहाँ पे चलें मीनिंग के बारे में, आपने अक्सर एक वर्ड सुना होगा कम्युनिटी, जैसे किसी खास समुदाय को आहत हुआ, एक खास समुदाय, जैसे किसी भी चीज़ को लेके एक खास समुदाय ने आपत्ति दर्ज की है या फिर एक खास समुदाय ने विरोध प्रदर्शन किया है, वो खास समुदाय का क्या मतलब होता है। तो समुदाय क्या होता है बच्चों, एक कई व्यक्तियों का एक समूह होता है, एक वर्ग विशेष समूह होता है जो कि एक तरीके के आस्था को या फिर एक तरीके के परंपरा पर यस विश्वास रखते हैं, यकीन रखते हैं। तो ऐसे व्यक्तियों के समूह को हम समुदाय कहते हैं। अब आइए इसको लिटरल मीनिंग यानी शाब्दिक अर्थ के बारे में बात करें। समुदाय शब्द लैटिन भाषा के कम प्लस म्यूनिस शब्दों से बना है। कम का अर्थ होता है टुगेदर अर्थात एक साथ, और म्यूनिस का अर्थ होता है सर्विस अर्थात सेवा देना। इस प्रकार समुदाय का अर्थ है एक साथ मिलकर सेवा करना, एक साथ मिलकर कोई कार्य करना, एक साथ मिलकर कोई सेवा करना। एक साथ मिलकर सेवा करने की प्रवृत्ति का विकास एक निश्चित भूभाग में रहने से ही संभावित होने लगता है। या फिर आप ये कह सकते हैं कि उत्तर भारतीय समुदाय, या फिर एक कोई किसी धर्म विशेष से भी जोड़ के, जैसे मुस्लिम समुदाय, हिंदू समुदाय, क्रिश्चियन समुदाय, बौद्ध समुदाय, तो आप इस तरीके से भी देख सकते हैं। एक साथ मिलकर सेवा करने की प्रवृत्ति का विकास एक निश्चित भूभाग में रहने से ही संभावित होने लगता है। इतने बड़े समाज के प्रत्येक व्यक्ति के साथ रहना अर्थात सबके साथ कर मिलकर सेवा करना असंभव है। इसलिए व्यक्ति एक निश्चित भू क्षेत्र में जब निवास करता है तो वो धीरे-धीरे अन्य व्यक्तियों के साथ उसके संबंध विकसित होने लगते हैं। ठीक है, तो ये हो गई समुदाय का अर्थ। समुदाय कम्युनि इसको कम्युनिटी कहते हैं। कम्युनिटी दो शब्दों से मिलकर है, कम प्लस म्यूनिस, अर्थात कम का मतलब एक साथ, म्यूनिस का मतलब सेवा करना। एक साथ मिलकर सेवा करना एक सामुदायिक कार्य है। इसी को वास्तव में हम समुदाय के अर्थ के रूप में देखते हैं। अगर हम इस समुदाय की परिभाषा की बात करें तो परिभाषा से बहुत चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। एक भौगोलिक क्षेत्र के, एक भौगोलिक क्षेत्र के अंतर्गत मानवीय संबंधों का एक निश्चित रूप, निश्चित रूप मतलब अर्थात व्यक्ति, संस्कृति एवं भूमि का समन्वित रूप ही समुदाय है। ये परिभाषा दिया था कुक महोदय ने। ओके, अब ऑगबर्न एंड निमकॉफ ने क्या परिभाषा दिया था? किसी सीमित क्षेत्र के अंदर, जैसे मान लीजिए गुजरात प्रांत हो गया, बंगाल प्रांत हो गया, बिहार हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, ठीक है, एक सीमित क्षेत्र के अंतर्गत सामाजिक जीवन के संपूर्ण संगठन को समुदाय कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, एक गिन्सबर्ग ने बहुत ही अच्छी परिभाषा दी है, इससे चीज़ें और क्लियर होंगी कि समाज प्राणियों के ऐसे समूह को समुदाय समझा जाता है जो सामान्य जीवन व्यतीत करते हैं और जिसमें सब प्रकार के असीम विभिन्न एवं जटिल संबंधों के संबंध या तो सामान्य जीवन के परिणाम स्वरूप होते हैं या फिर सामान्य जीवन का निर्माण करते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि पहले से कोई एक समुदाय या समाज है, जैसे कि कोई धर्म विशेष समुदाय, जैसे मुस्लिम समुदाय, तो ये क्या है बच्चों, ये है जटिल संबंधों से सामान्य जीवन के परिणाम स्वरूप है, एक तरीके जीवन है, इसलिए ये एक समुदाय कहलाते हैं। या फिर समुदाय ऐसे भी हो सकता है कि कई व्यक्ति मिलके एक नया समुदाय, जैसे कि एक कृषि समुदाय, कुछ लोग मिलके कृषि से संबंधित बात करेंगे या फिर सामान्य जीवन का निर्माण करते हैं, ठीक है, तो एक जैसे जीवन का निर्माण करते हैं कुछ लोग मिलके, तो वो भी समुदाय के अंतर्गत आते हैं। इसकी परिभाषा इस तरह से गिन्सबर्ग ने दी थी। ये हो गई अभी तक बात अर्थ की और परिभाषा की। अगर हम विशेषताओं की बात करें तो बिल्कुल विशेषताओं में पहला है हमारा व्यक्तियों का समूह, क्योंकि जब बात समुदाय की होगी तो समुदाय किसी एक व्यक्ति से नहीं बन सकता। इसके लिए क्या भाई, इसके लिए एक व्यक्तियों का समूह चाहिए, दो या दो से अधिक व्यक्ति चाहिए एक समुदाय को बनाने के लिए। ओके, अब इस समुदाय में सामान्य जीवन होता है, एक निश्चित तौर पर पूरी तरह से नहीं यहाँ, लेकिन बहुत हद तक इनके जीवन जीने की जो शैली होती है वो क्या होती है, समान होती है। उनके लिए समान नियम भी आते हैं, ठीक है, जैसे कि सेम परंपरा, सेम भावनाएँ, सेम समुदाय, इनके लिए एक सामान्य नियम बनाया जाता है कि इस नियम के अंतर्गत ही उस पर्टिकुलर समुदाय के लोग अपना जीवन व्यतीत करते हैं। विशिष्ट नाम, जैसे प्रत्येक एक समुदाय का एक, एक विशिष्ट नाम होता है, ठीक है, तो इसका ये भी एक विशेषता है कि एक समुदाय का विशिष्ट नाम होता है। अस्थायित्व समुदाय, अस्थायित्व मतलब वो स्टैब्लिश होता है अपने चीज़ों को लेके, उसका एक पूरा प्रोसेस होता है। जैसे समुदाय चिरस्थायी होते हैं, इसकी अवधि व्यक्ति के जीवन से लंबी होती है, ठीक है, कोई ऐसा नहीं कि समुदाय आज के जीवन में बन गया, आप हैं, आपके बाद भी वो समुदाय बना रहेगा, ठीक है, आपकी आने वाली पीढ़ी उस समुदाय को आगे बढ़ाएंगी। तो ये क्या होता है बच्चों, अस्थायी होती है, बहुत जल्द ख़त्म नहीं हो जाती। निश्चित भौगोलिक क्षेत्र, निश्चित भौगोलिक क्षेत्र मतलब इसका सीमित क्षेत्र होता है, उस क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले लोग उस समुदाय के अंदर आ जाते हैं। अब आइए अनिवार्य सदस्यता, उस सदस्य, उस समुदाय की सदस्यता क्या अनिवार्य होती है कि हाँ आप इस चीज़ से जुड़े हैं, आप इसके सदस्य हैं। समुदाय की एक बहुत ये बेहतरीन पॉइंट है कि हर बच्चों के अंदर से एक सामुदायिक भावना होती है, जो भी उस चीज़ से जुड़ते हैं। जैसे कि आप किसी को भी, आपको अपने अवधी भाषा पे प्राउड होगा, किसी को अपने बंगाली भाषा पे प्राउड है, किसी को गुजराती भाषा में प्राउड है, तो एक अपने समुदाय अपनापन की भावना होती है। ये क्या है बच्चों, समुदाय की विशेषता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ जो आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से वो ये है कि समुदाय के निम्नलिखित शैक्षिक कार्य, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि शैक्षिक कार्य का मतलब एक समुदाय शिक्षा के लिए क्या कार्य करता है, ठीक है।
तो पहला पॉइंट है बच्चों, विद्यालयों की स्थापना करना। ये समुदाय की जिम्मेदारी होती है कि आने वाले बच्चों के लिए या फिर जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं उनके लिए उसकी विद्यालयों की स्थापना की जाए। शिक्षा के उद्देश्य निर्धारण किए जाए कि आप शिक्षा के उद्देश्य क्या रखते हैं उस चीज़ों को लेके, ठीक है। चलिए, शिक्षा पर नियंत्रण रखा जाए, शिक्षा को कैसे चलाना है, कितने घंटे चलाना है, किस प्रकार की शिक्षा देनी है, ये समुदाय के एक शैक्षिक कार्य के अंतर्गत आते हैं। विद्यालयों पर नियंत्रण रखिए। शिक्षा के अनौपचारिक साधनों की व्यवस्था, ठीक है, वो ऐसे साधन जिससे बच्चे सीखते हैं उसकी व्यवस्था करना। जैसे आज के ज़माने में कंप्यूटर की बात करें, टेक्नोलॉजी की बात करें, वाईफाई की बात करें, इंटरनेट की बात करें, तो ये अनौपचारिक साधन है, इसकी व्यवस्था करना भी उस समुदाय के दायित्व बनते हैं, उस समुदाय के शैक्षिक कार्य बनते हैं। सार्वभौमिक भूमिक, देखिए यहाँ पर थोड़ी सी गलती हो गई, सार्वभौमिक शिक्षा की व्यवस्था, यहाँ का मतलब ये होता है कि क्या आपकी शिक्षा व्यवस्था ऐसी तो नहीं कि, कि इंसानों को मशीन बना रही है। क्या आपकी शिक्षा व्यवस्था में बच्चों के शारीरिक विकास, मानसिक विकास, भावात्मक विकास, आध्यात्मिक विकास, क्या इन सभी पक्षों पे बल दिया जा रहा है? इसी को हम सार्वभौमिकता कहते हैं शिक्षा के क्षेत्र में। तो सार्वभौमिक शिक्षा की व्यवस्था बच्चों के लिए करना, पाठ्यक्रम का निर्माण करना कि किसके बाद से कैसे क्या पढ़ाना है, ये समुदाय के कार्य में अंदर आते हैं। व्यवसाय एवं औद्योगिक शिक्षा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि बच्चा पढ़ रहा है वो अपने जीवन में उससे कुछ कमा नहीं पा रहा है, उसको अपनी जीविका नहीं चला पा रहा है, तो इसकी भी व्यवस्था करना किसका कार्य है बच्चों? इसकी भी व्यवस्था करना एक समुदाय का कार्य है। विद्यालयों के लिए धन का प्रबंध करना, विद्यालय में पढ़ाई के स्तर का निरीक्षण करना कि किस प्रकार से पढ़ाई की जा रही है, सही तरीके से हो रहा है कि नहीं, शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति हो रही है कि नहीं, ये सारे बच्चों किसके काम है, समुदाय के शैक्षिक कार्य के अंतर्गत आते हैं। चलिए तो बच्चों अब हम एक इंपॉर्टेंट प्रश्न को देखेंगे, वो है कि बालक पर समुदाय के शैक्षिक प्रभाव। जैसे हमने जो शैक्षिक कार्य बताए उसका बालक के अंदर प्रभाव क्या पड़ता है इन सारी चीज़ों को, ठीक है, क्या क्या उसके अंदर इम्पैक्ट आता है। अब आइए, पहला है शारीरिक विकास पे प्रभाव, ठीक है, समुदाय की स्वच्छता अथवा गंदगी या बालक के शारीरिक विकास पर प्रभाव पड़ता है। गांव अथवा मोहल्ले की सफाई एवं समुदाय के सदस्यों से स्वास्थ्य संबंधित ज्ञान बालकों के स्वास्थ्य को प्रभावित करता है, ठीक है। तो समुदाय से क्या होता है बच्चों, बालक के शारीरिक विकास पर प्रभाव पड़ता है, ठीक है, कि उस समुदाय के लोग कितने साफ सुथरे से रहते हैं, किस तरह से उनकी विचारधारा है, स्वास्थ्य को लेकर कितने जागरूक हैं, इन सभी का क्या बच्चा है, बच्चे के शारीरिक विकास पे प्रभाव पड़ता है। खासतौर पे सामाजिक भी पड़ता है कि उनके समाज में जैसे सहयोग, सहानुभूति, अधिकार, कर्तव्य आदि जानकारी समुदाय से प्राप्त होते हैं। तो बच्चों का समाजीकरण जो होता है, सामाजिक प्रभाव होता है, वो भी क्या होता है, समुदाय के शैक्षिक प्रभाव के कारण बच्चों के ऊपर असर आता है। मानसिक प्रभाव, बालक के मानसिक विकास में भी समुदाय योगदान है। जैसे पुस्तकालय एवं वाचनालयों के कुछ समुदाय से विशेष व्यवस्था होती है। आपके समुदाय में किस प्रकार से पुस्तकालय का निर्माण या किस प्रकार से शिक्षा को इम्पोर्टेंस दिया जा रहा है, इससे क्या होता है, बच्चे के मानसिक विकास या मानसिक के ऊपर भी प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें राजनीतिक, ये बहुत ही अच्छा पॉइंट है। आप देखेंगे राजनीतिक प्रभाव, आप अगर यूपी से हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ के बच्चे के अंदर अगर वो ना भी जानता हो ना, फिर भी उसको पॉलिटिक्स के बारे में बड़ा मज़ा आता है, क्योंकि यहाँ का ना माहौल बहुत ही ज़्यादा है, पॉलिटिक्स के लिए हमारा झुकाव है, ठीक है। अब इसी के अलावा अगर आप राजस्थान की बात करें, राजस्थान के लोग खेलों पर बहुत ज़्यादा देते हैं, पंजाब के लोग किसानी पर बहुत ज़्यादा बल देते हैं। ये ऐसी चीज़ें हैं जो फेमस हैं, ठीक है। जैसे गुजरात के लोग बिजनेस, हाँ, नया एंटरप्रेन्योर बनना, नई उद्योगपति बनना, इन सब के ठीक उसी प्रकार से यूपी में अगर आप देखेंगे तो यूपी में राजनीति जो है ना, ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड, वो कहते हैं ना कि दिल्ली का रास्ता यू लखनऊ से हो जाता है, तो यूपी वाले ही तय करते हैं देश के राजनीतिक भविष्य। तो इसीलिए राजनीतिक प्रभाव भी समुदाय में बड़ा रोल देता है। राजनीतिक प्रभाव में कि आप किस समुदाय से बिलोंग करते हैं, कहाँ बिलोंग करते हैं, आपकी सोच कैसी बदल जाती है, ये समुदाय राजनीतिक प्रभाव डालता है। आर्थिक प्रभाव, ठीक है, कि समुदाय में रहकर बालक किसी व्यवसाय में रुचि लेने लगता है। कृषि, वाणिज्य अथवा उद्योग में जाने का विचार बालक समाज में रहकर बना सकता है। दुर्भाग्यवश वर्तमान समय भारतीय समुदाय में नौकरी के प्रति अधिक आकर्षण है, ठीक है। वही बात है ना कि आजकल हम नौकरी के लिए ज़्यादा करते हैं, जबकि अपना बिजनेस को थोड़ा सा कम समझते हैं, राइट। मतलब हम नौकरी की तरफ ज़्यादा जानते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है बच्चों, ये कहीं ना कहीं समाज की देन है और ये क्या है, समुदाय का हमारे ऊपर प्रभाव है। नैतिक प्रभाव, मोरल इफेक्ट। हालांकि इस मापदंड में अगर हम अपनी बात करें तो हिंदुस्तान की मोरल इफेक्ट, नैतिक प्रभाव बहुत ही बेहतरीन है। अभी भी हम दूसरे के दर्द में अपना दर्द देखते हैं, दूसरे की खुशी में हम अपनी खुशी देखते हैं। तो ये हमसे, समुदाय से हमें क्या मिलता है, नैतिक प्रभाव भी हमारे अंदर आता है। सांस्कृतिक प्रभाव, अपनी संस्कृति से जुड़ा हुआ, समुदाय की संस्कृति की छाप बालक पर पड़ती है। समुदाय के बड़े लोग अपनी संस्कृति की रक्षा करते हैं और बालक अज्ञात रूप से उस संस्कृति की क्या करते हैं, अपना लेता है, ठीक है। चलिए, सांप्रदायिक कुप्रभाव, ये बहुत ही गलत चीज़ है जो कि हमारे समाज में है। कुछ कुप्रभाव भी पड़ते हैं, जैसे कम्युनल इन्फ्लुएंस, आप चाहे वो जात को लेके हो गए, धर्म को लेके हो गए, या फिर क्षेत्रवाद को लेके हो जाए कि हम बंगाली, हम गुजराती, तुम यूपी बिहारी, तो इस प्रकार से भी हमारे अंदर समुदाय का एक गलत कुप्रभाव भी पड़ता है, सांप्रदायिक कुप्रभाव पड़ता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अगर हम पॉइंट, ये सब क्या है, समुदाय के प्रभाव है बालक के ऊपर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं, बाकी सब हमने ही देख लिया। तो ये हमारे आठ इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, बालक के साम स, के प्रभाव, समुदाय के, समुदाय का प्रभाव बालक के ऊपर, ठीक है बच्चों। तो ये हो गई टोटल आपके सारे पॉइंट्स। तो इसमें आप सारे आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। जैसे समुदाय के अर्थ की बात करें तो वही कम प्लस म्यूनिस, यानी कि एक साथ मिलकर सेवा करना। इनकी विशेषताओं में हमने क्या देखा, इनकी विशेषताओं में हमने देखा व्यक्तियों के समूह होने चाहिए, ये हमारी विशेषताएँ थी कि इसमें क्या होता है बच्चों, इसमें व्यक्तियों के समूह होते हैं, इनके लिए इनकी जीवन सामान्य होती है, इनके नियम सामान्य होते हैं और अस्थायित्व, निश्चित भौगोलिक क्षेत्र, तो ये सारी चीज़ें इनकी विशेषताओं के अंतर्गत आ जाती हैं।
समुदाय शिक्षा के अनौपचारिक अभिकरण के रूप में, फिर वही बात है, उसके प्रभाव की बात की जाएगी, इसमें सम, समुदाय का अर्थ, इसके प्रभाव और इसकी विशेषता के बारे में बात की जाएगी। परिभाषा हमने देखा, शैक्षिक कार्य देखें, बालक पर समुदाय का प्रभाव देखा। तो इस प्रकार से प्रश्नों को आप अपने शब्दों में बना के लिखिए। बाकी ये वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत भी हेल्पफुल हो तो कमेंट में अपनी राय जरूर दें बच्चों। इस पॉइंट को याद रखिएगा, इस पॉइंट से आप बहुत अच्छे से सारे क्वेश्चंस के आंसर इसी पॉइंट से आप बना सकते हैं अपने शब्दों में। दोस्तों शब्दों को आप खुद से लिखिएगा क्योंकि इतना ज़्यादा कोई याद नहीं कर पाता है, लेकिन हाँ हेल्पफुल थोड़ी सी मिल जाएगी आपको इन सारे पॉइंट से, ठीक है। इस हेडिंग बनाकर आप जितना चाहे लिख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए। कमेंट में अपनी राय जरूर दें कि वीडियो कैसी लगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल से नहीं जुड़े तो सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए और अपने दोस्तों तक शेयर कर लीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, चैनल से जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगले वीडियो में चैप्टर नंबर ट्वेल्व के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।